हेलो प्यारे, मेरे प्यारे बच्चों, मैं Deepa Verma, Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि बच्चों, मार्च मिशन तैयारी पूरी है, अंतिम घड़ी आ चुकी है, फिनाले की तैयारी है, है ना। पूरे टेस्ट मैच कर लिया, क्रिकेट के सब कुछ, पूरा पिच तैयार है, हमारा एग्जाम डेट भी आ गया है ना, कब है? 17 मार्च, ठीक है। मतलब फिनाले बस 2 दिन बाद है, ठीक। तो मैंने फिनाले की पूरे लास्ट मिनट Preparation बता दिया, टिप्स भैया कि gap days में क्या करना है आपको। ये जो रेस्ट डे मिला है विज्ञान के बाद सामाजिक विज्ञान, विज्ञान से सामाजिक विज्ञान, 3 दिन का टाइम, आधा दिन निकल चुका, अब सिर्फ बचा है 2 दिन। 2 दिन इसलिए क्योंकि भैया एक समय के बाद हमको पढ़ना नहीं है, ठीक। 2 दिन बचा है, तो मैंने पूरा बता दिया था कि कैसे क्या करना है, है ना। चैप्टर्स का एनालिसिस बता दिया क्या है, कैसे आपको करना है, क्यों सिपाही अध्याय बहुत इंपॉर्टेंट है, सिपाही मार्क्स, 2 मार्क्स जो हमारे सिपाही मार्क्स है वो कितने इंपॉर्टेंट है, है ना। उसके राजा को करना है क्योंकि यही राजा क्या है, डायरेक्ट 12 मार्क्स देगा, है ना। 12 मार्क्स से 2 मार्क्स कटा, लेकिन 10 मार्क्स आपके हाथ में, सिर्फ 2 प्रश्न लिखने हैं और 10 मार्क्स आपके हाथ में, है ना। तो इस तरीके से हमने पूरी तैयारी करी, ठीक है। तो आपको पूरा वीडियो मैंने बता दिया था पिछले में कि 2 मार्क्स से कौन कौन से क्वेश्चन है और आएंगे तो कितनी कितनी चीजें ही लिखनी है, बहुत ज्यादा नहीं लिखना है। 30 शब्द, 3 लाइन, अगर 2 कारण तो सिर्फ 2 कारण, लेकिन वो फैक्चुअल थे। अब ये राजा थोड़ा सा दिमाग वाला है, बोलेगा फैक्चुअल से नहीं, मुझे तो पूरा दो, मेरा पूरा 56 भोग परसों, 56 भोग मतलब 360 डिग्री एनालिसिस दो। 360 डिग्री एनालिसिस क्या है, अब ये जब बड़े होते हो, जब कॉलेज में जाओगे तो थ्री सिक्सटी डिग्री एनालिसिस समझोगे कि एक प्रश्न के कितने ढ-, ढंग से उत्तर देना, ठीक है। लेकिन अभी क्या करना है आपको, जो पूछा गया है उसको संक्षिप्त में, लेकिन उसकी सही आंसर देना, मतलब उसको ये चीजें बताना कि छह कि भैया ये ऐसा होता है, ठीक है। 6 मार्क्स का क्वेश्चन क्या है, वो आपका सोच मांगता है, ठीक है। 2 मार्क्स 3 मार्क्स का क्वेश्चन क्या है, वो डायरेक्ट फैक्चुअल होते हैं, क्या कारण है, फसलों के नाम बताओ, ये करो, कौन दो विश्व युद्ध, अ, द्वितीय विश्व युद्ध क्यों हुआ, कब हुआ, इतना ही पूछता है। लेकिन 6 मार्क्स का क्वेश्चन क्या है, कारण बताओ या प्रभाव बताओ, उद्देश्य बताओ, कार्य बताओ। तो क्या है कार्य, मतलब भैया आप कार्य कई टाइप के करते हो, संसद के कार्य क्या है बहुत से, तो नाम नहीं बताना, इसमें उसके कार्य को आपको एलिब्रेट करना है, उसको लिखना है, है ना। तो बच्चों देखो बेटा, आप क्या करते हो, आप लोग सीधा प्रश्न देखते हो और क्या आंसर रटने की कोशिश करते हो। वहीं क्या करो, आंसर को समझो। पहले क्वेश्चन वाले ने क्वेश्चन क्यों पूछा है, राष्ट्रपति के शक्तियां कार्य, राष्ट्रपति, अच्छा राष्ट्रपति हमारे क्या है, प्रदेश का मुखिया होता है, तो भैया वो पूरा देश का नेतृत्व करता है, अरे ये तो पहला कार्य हो गया। दूसरा, वो संसद का भाग होता है, तो संसद की कार्यवाही कौन बुलाएगा, राष्ट्रपति बुलाएगा, दूसरा कार्य हो गया, ठीक है। वो जल थल सेना का प्रमुख होता है, तो तीसरा कार्य। तो इसी तरीके से जब सोचोगे और अपने से आंसर बनाने की कोशिश करोगे। आप लोग क्या करते हो, रटते हो, अच्छा इतना इतना लिख दिया, अरे मैडम पूरा आंसर दे देती तो बना होती यार। नहीं भैया, मैडम चाहे सर कोई भी दुनिया का व्यक्ति हो, वो आपको सिर्फ बताएगा, लेकिन सोच आपको डेवलप करना है। सामाजिक विज्ञान है ही सब्जेक्ट ऐसा कि आपको अपने सोच से लिखना है, और जब आप अच्छा आंसर लिखते हो, दूसरों से अलग लिखते हो, तो मार्क्स भी वैसे मिलते हैं बच्चों, ठीक है। तो चलो हम देखते हैं कि छह मार्क्स के क्वेश्चन कहाँ से आएंगे और ये राजा क्यों है, ठीक है। तो राजा अध्याय का नाम हमने दिया था, ठीक है। राजा अध्याय और राजा अंक भी कौन सा अच्छा है, हमें आखिरी में राजा को हराना है, मतलब छह मार्क्स का जो क्वेश्चन है हम पूरे पेपर में आखिरी के क्या है जो तीस आधे घंटे हो गए, सॉरी एक घंटे, जैसे ही आपका दो घंटा निकलेगा है ना, तीन घंटे का पेपर है, ठीक है। तो एक घंटे में क्या है भैया, आप क्या करोगे, एमसीक्यूज और टू मार्क्स के क्वेश्चन सॉल्व करोगे। एक घंटे में क्या करोगे आप, तीन चार पाँच मार्क्स के, आखिरी के जो एक घंटे होंगे उसमें क्या करोगे, छह मार्क्स के दो क्वेश्चन, ठीक। फिर आधा घंटा जो बचेगा उसमें बचे हुए क्वेश्चन को, ठीक। तो इस तरीके से क्या है, आधे आधे घंटे को बांट के करना है। जब टाइम लाइन में बांट के करोगे ना, चीजें बहुत सही से होगी, ठीक है। तो चलो राजा अध्याय को देख लेते हैं। राजा अध्याय में क्या है, दो अध्याय, छह छह मतलब बारह मार्क्स का, छह मार्क्स के दो प्रश्न होंगे और वो भी अथवा वाले होंगे। तो ये बहुत अच्छा है, आपको दस बारह क्वेश्चन करोगे और क्या है, पूरे बारह मार्क्स आपके हाथ में ही। और काटने वाले को मजबूर क्यों करना, उसको ये मजबूर करना कि और देना भाई, मैं इतना अच्छा दिल लिख रहा हूँ, देना भाई, कॉन्फिडेंट होके जाओ कि मेरा आंसर सबसे अच्छा होगा, मेरा आंसर सबसे अच्छा होगा तो सामने वाला देगा भी देगा, ठीक। तो राजा अध्याय या राजा अंक बोलेंगे तो इकाई तीन से कौन से आएंगे, भारत के संविधान निर्माण और संविधान शासन व्यवस्था सामाजिक सरोकार। वहीं दूसरा अध्याय कौन सा है, बीसवीं सदी संचार माध्यम लोकतंत्र में। इससे बहुत रेयर चांसेस होते हैं कि क्वेश्चन आएगा, ठीक है। और इससे तो ये जो छह नंबर वाले अध्याय हैं ना, यही दोनों हैं भैया। अथवा वाले क्वेश्चन भी डायरेक्ट इन्हीं दोनों से आएंगे, इन दोनों से आ सकते हैं, ठीक। लेकिन अगर आप दोनों इन दोनों चैप्टर को भी बहुत अच्छे से कर लेते हो ना, हंड्रेड परसेंट इन दोनों से तो एक ना एक क्वेश्चन तो अथवा में होगा ही, तो आप ये दोनों चैप्टर को भी कर लोगे ना, बारह मार्क्स पक्के हैं। चलो क्वेश्चन देख लेते हैं भैया। पहला क्वेश्चन है, मुद्रित माध्यम और टीवी के संप्रेषण में क्या समानता है। पहले तो मुद्रित, ये कौन सा है, संचार, बीसवीं सदी में संचार माध्यम, ठीक। तो संचार माध्यम क्या है भैया, संचार क्या होता है कि सूचनाओं का आदान प्रदान ही क्या होता है, संचार होता है। आप ये बता दो, किसी भी प्रकार की सूचना या क्या है घटनाओं का एक जगह से दूसरी जगह संप्रेषण ही क्या होता है, संचार होता है, ठीक है। मुद्रित माध्यम क्या होते हैं, जिसको हम प्रिंट के द्वारा या किसी, अ, मुद्रित माध्यम में पढ़ते हैं। उसके उदाहरण कौन से होंगे, आपके अखबार हो जाते हैं, विभिन्न प्रकार के पत्र पत्रिकाएं। टीवी माध्यम क्या होता है, जिसमें चलचित्रों के द्वारा क्या है, हम क्या करते हैं, संप्रेषण को देखते हैं, संचार प्राप्त करते हैं, सूचनाओं का प्रदान करते हैं, ठीक है। टीवी माध्यम में क्या हो जाएगा, विभिन्न प्रकार की आकाशवाणी, न्यूज़ चैनल, ये सब आएंगे। इतना लिख दो अपने से, ये अब आपका अच्छा आंसर हो गया, ये तो बुक का आंसर है, इतने आंसर आप बता दो, हो गए अच्छे आंसर। अब आ जाओ, इन दोनों में समानताएं क्या होगी, मुद्रित माध्यम और टीवी संप्रेषण में समानताएं क्या हैं। दोनों माध्यमों द्वारा समाचार और सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, दोनों ही माध्यम हमारे ज्ञान में वृद्धि करते हैं। मुद्रित माध्यम भी हमारा मनोरंजन करते हैं, टीवी माध्यम भी हमारा मनोरंजन करते हैं। समाचार पत्र, टीवी चैनल दोनों, दोनों ही सरकार की समीक्षा और जनता की समस्याओं को उठाते हैं। ये संबंध हो गए। ये क्या है, वर्तमान की परिदृश्य को लोगों तक पहुंचाते हैं, अगला पॉइंट हो सकता है। जो विश्व देश विदेश में घट रही घटनाओं को क्या करते हैं, विभिन्न तरीकों से हमें बताने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जनता की जो राय है या जनता की जो सोच है या जनता की जो मांग है वो भी क्या है, मुद्रित इन माध्यमों के द्वारा क्या है, सरकार तक पहुँचती है। ये सब पॉइंट भी डालो, ठीक। अब क्या है, अंतर क्या होगा भाई, समाचार पत्र केवल हम पढ़ सकते हैं, जबकि टीवी में हम सुन सकते हैं, टीवी अनपढ़ व्यक्ति भी लाभ उठा सकता है। और जो पढ़ा लिखा व्यक्ति है <coughs> वो क्या है, सिर्फ वो पढ़ तो नहीं सकता, ले पढ़ सॉरी उल्टा बोला मैंने, पढ़ा लिखता व्यक्ति पढ़ सकता है, लेकिन अनपढ़ व्यक्ति पढ़ सकता है क्या नहीं, लेकिन वो सुन तो सकता है। इसलिए आज जैसे मैं बोल रही हूँ आप सुन रहे हो, है ना, उसी प्रकार अनपढ़ व्यक्ति क्या है, टीवी को देखकर सुन तो सकता है, तो वो समझ जाएगा कि सामने वाला क्या बोल रहा है। तो उससे क्या है, समाचार माध्यम केवल शिक्षित व्यक्ति कर सकता है, लेकिन अनपढ़ व्यक्ति टीवी से के माध्यम से भी क्या है, सूचना प्रदान प्राप्त कर सकता है, ठीक। समाचार पत्र की अपेक्षा टीवी मनोरंजन का बड़ा साधन है। इसके माध्यम से हम गीत, संगीत और फिल्म का आनंद कर सकते हैं। इसमें से हम <coughs> न्यूज़पेपर में हम कहानी पढ़ सकते हैं, कुछ आर्टिकल्स हो सकते हैं, है ना। लेकिन टीवी में क्या गाने सुन सकते हो, नई नई चीज़ों को देख सकते हो, चलचित्रों के द्वारा क्या कर सकते हो, आप मनोरंजन ले सकते हो। तो क्या मनोरंजन का साधन क्या है, टीवी ज़्यादा होता है, ठीक। समाचार पत्र जहां हमें समाचार दे, देर से देता है, वहीं टीवी हमें त्वरित देता है। इसमें लाइव प्रसारण होता है, हम देखते हैं ना लाइव प्रसारण क्रिकेट का, कहीं जैसे क्या हो रहा है, वोटिंग हो रही है तो वहाँ से लाइव प्रसारण बताते हैं कि क्या सूच हो रहा है, क्या प्रक्रिया चल रही है, मतदान की प्रक्रिया कैसे चल रही है, गणना क्या हो रहा है, ये क्या लाइव प्रसारण देते हैं। लेकिन क्या है, समाचार पत्र एक दिन बाद आते हैं, तो आज की खबर कुछ भी कहीं घटना हुई, <coughs> प्रधानमंत्री ने कुछ घोषणा की, वो क्या है एक दिन बाद, लेकिन टीवी में हम तुरंत सुन लेते हैं, है ना। मुद्रित माध्यम से हम घटनाओं को देख नहीं सकते, टीवी के माध्यम हम दूर घटी घटनाओं को भी देख सकते हैं। तो बच्चों इस तरीके से क्या है, ये आपको खुद को पता है कि मुद्रित माध्यम क्या है, मतलब पेपर के बारे में लिखना है, टीवी माध्यम क्या है, मतलब न्यूज़ चैनल के बारे में, टीवी के बारे में लिखना है, सोशल मीडिया जो हम मोबाइल में देखते हैं उसके बारे में। तो ये क्या है, आप खुद लिख सकते हो। इसलिए मैं बोलती हूँ खुद की समझ से आंसर लिखो, बहुत अच्छा जाएगा, ठीक। चलो अगले प्रश्न पे आ जाओ। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों के कोई तीन महत्व बताइए, ठीक है। तीन महत्व बोला है, मतलब ये क्या हो सकता है, सब क्वेश्चन आते हैं। आजकल क्या हो रहा है, आपके प्रश्नों में एक ही क्वेश्चन में दो प्रकार के प्रश्न आ रहे हैं ना, तो ऐसा आ सकता है, ठीक है। तो तीन महत्व क्या है भाई, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के द्वारा सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, मनोरंजन का प्रमुख साधन है, ज्ञान विज्ञान शिक्षा के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इस तरीके से आंसर को लिख दो, ठीक। चलो अगले प्रश्न पे आ जाओ। संविधान सभा ने संविधान निर्माण में लोगों की भागीदारी को बढ़ाने में क्या कदम उठाए, क्या किए भैया? संविधान बन रहा था, मतलब क्या देश के लोगों के लिए बन रहा था, तो देश के लोगों की राय जानना भी बहुत जरूरी थी, है ना। तो भाई जब आपके क्लास के लिए कोई नियम बना रहा है तो आपके क्लास के सभी लोगों से पूछा जाएगा, क्या करेंगे, प्रश्न पूछेंगे। तो पहला क्या है, प्रश्नावली का उपयोग किया। अब आपके स्कूल के लिए बन रहा है तो क्या करेंगे, कहीं पे नोटिस बोर्ड में टांगेंगे, उसके लिए क्या समाचार पत्रों का प्रयोग किया उस टाइम, ताकि समाचार पत्र में छपाए, ताकि सभी जगह जा सके, ठीक है। स्कूल में कुछ कार्यक्रम करना है तो क्या करेंगे, सभा बुलाएंगे, असेंबली बुलाएंगे, है ना, सबको बैठाएंगे, फिर बताएंगे हमें एनुअल फंक्शन करना है, हमें गणतंत्र दिवस की तैयारी करनी है, या क्या है सरकार के द्वारा ये आया है स्कूल से कि भैया ये ये करवाना है, सभी को तैयारी करनी है, तो क्या करेंगे, सभाओं का आयोजन करेंगे, ठीक। अल्पसंख्यक मौलिक अधिकार परामर्श समिति का प्रश्नावली पारदर्शिता के साथ समाचार पत्रों के माध्यम से जनता तक चर्चा के लिए किया गया। अलग अलग अगर कुछ कार्यक्रम कराना है, ठीक है, तो क्या करेंगे, मुखिया बनाएंगे। आपके स्कूल में कुछ कार्यक्रम कराना होगा, कुछ दो तीन लोग मुखिया बनेंगे, एक कमेटी बनेगी, वो क्या है फिर लोगों पर जाके पूछेगी आपके क्लास में कोई आएगा, भाई बताओ क्या क्या करना चाहिए हमें एनुअल फंक्शन पे, इस तरीके से बातें होंगी, ठीक। प्रारूप समिति ने साठ देशों का संविधान के विषयों को क्या किया, अलग अलग देशों का विश्लेषण किया संविधान का। तो भाई आप लोग के यहाँ फंक्शन करोगे, है ना, तो आप लोग देखोगे अच्छा दूसरों के स्कूल में क्या फंक्शन होता है, आप नेट में सर्च करोगे। तो इन लोगों ने क्या किया, इन्होंने भी नेट में सर्च किया। नेट में सर्च किया मतलब क्या, अलग अलग संविधान सभा, संविधान जो थे दूसरे देशों के, उसकी क्या की समीक्षा की। तो यही क्या था, जो आप देखो कुछ भी कर रहे हो ना तो अपने ऊपर लेके देखो, अच्छा कोई स्कूल में एक कार्यक्रम होना है, ठीक है, आ गया सरकार की ओर से या स्कूल विभाग की ओर से कि भैया स्कूलों में क्या है पर्यावरण दिवस पर कार्यक्रम कराना है, ठीक, कार्यक्रम कराना है तो सबसे पहले क्या करोगे, प्रश्नावली मैडम तैयार करेगी कि भाई क्या क्या होना चाहिए, बताओ भाई क्या करना चाहिए, कैसे करेंगे, क्या क्या करेंगे, प्रश्नावली तैयार करेगी, नोटिस बोर्ड में टांगेंगी, समाचार पत्रों में इन लोग दिया आम सभाओं का आयोजन होगा, मतलब सभी लोगों को बुलाया जाएगा कि क्या करना चाहिए, अपने अपने बताओ भैया, टीचर से बात करेंगे, है ना, स्टूडेंट से बात करेंगे। तो उस टाइम संविधान सभा ने क्या किया, आम सभाओं का आयोजन किया। प्रत्येक अनुच्छेद पर विस्तृत वाद विवाद हुआ, अक्सर विरोधाभासी विचार प्रस्तुत हुए, प्रत्येक सुझावों पर गंभीरता से विचार किया गया, अपनी सहमति असहमति के सैद्धांतिक आधारों पर माना गया, ठीक। क्या करोगे, जनता से चर्चा करोगे, आप पूरे स्कूल के लोगों से चर्चा करेंगे, है ना, और क्या करेंगे दूसरे स्कूल में कैसा बनाया गया था वो करोगे। तो इन्हीं पॉइंट्स को क्या है आपको देखना है, है ना। ऐसे देखो, अब मैंने इतनी चीजें बोली, अब ये आंसर को भूलोगे क्या? नहीं, आपको पता चल गया भाई, अच्छा हाँ भाई सभा होगी, समाचार पत्र में देंगे, प्रश्नावली होगी, दूसरे देशों का देखेंगे, और क्या करेंगे भाई, सबसे जनता से चर्चा करेंगे। अब इस आंसर को लिख लोगे, है ना, ऐसे लिखो भाई, छह मार्क्स क्यों नहीं मिलेंगे। चलो आगे बच्चों बढ़ो बच्चों। भारतीय संविधान सभा की उद्देशिका में दिए गए मूल्य, हमारे जो उद्देशिका बनी है, हमारे प्रस्तावना है, उसमें कौन से मूल्य आदर्श है, है ना। तो भाई ये मूल्य आदर्श क्या है, प्रस्तावना क्या है, हमारे हमारे देश का दर्पण है, मतलब वो हमारे देश क्या सोचता है, हमारे देश का प्रतिरूप क्या है, वो बताता है। तो जो संविधान की उद्देशिका है वो क्या है, हमारे मूल आदर्श है। जो हमारे संविधान स्वतंत्रता सेनानी थे या हमारे देश के लोग थे, उनकी क्या बताती है, अ, सोच को बताती है, ठीक है। तो ये क्या है, हमारी जनता की अभिलाषा है, ठीक। पहला पद क्या बोला गया है उसमें, हम भारत के लोग। तो प्रस्तावना की शुरुआत ही क्या होती है, हम भारत के लोग, मतलब we the people of India. तो इसको बनाया किसने है, भारतीय लोगों ने। किसके लिए बनाया है, भारत के लोगों के लिए। क्यों बनाया है, ताकि भारत के लोगों को अच्छी जानकारी, अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य व्यवस्था दे सके, ताकि भारत का उत्थान किया जा सके। तो भाई बनाया कौन है, हम भारत के लोग, हम सबने मिलकर बनाया है, ठीक है। तो पढ़ो, इस विधान को अंगीकृत अधिनियम और आत्म, आत्मसमर्पित करते हैं। मतलब क्या है, हम लोगों ने बनाया है, हम इसको लोगों को देते हैं और उनके लिए ही क्या करते हैं, अधिनियम बनाते हैं। पहला लाइन हो गया। दूसरा, प्रभुत्व संपन्न, मतलब क्या है, हमारा देश हर रूप में स्वतंत्र है और इसके ऊपर कोई दूसरी अन्य सत्ता काम नहीं करती है। हमारे स्वतंत्रता से पहले क्या था, ब्रिटेन हम पर बैठी थी, ब्रिटेन के क्या थे, हम उपनिवेशवाद थे। लेकिन क्या स्वतंत्रता के बाद हम स्वतंत्र हैं, हम अपने कार्य अपने देश में कुछ भी नियम बनाने के लिए, कानून बनाने के लिए क्या है, हमारी सरकार फ्री है। उसको ब्रिटेन या अमेरिका जाके पूछना नहीं पड़ेगा कि भैया मैं अपने यहाँ के लोगों को खाना देना चाहता हूँ, मैं दे दूँ क्या, मेरे को नई ट्रेन चलानी में चला लूँ क्या, नहीं। हम प्रभुत्व संपन्न है, हम अपने यहाँ के कार्य करने में, निर्णय लेने में संपन्न है, हम पे कोई बाहरी शक्ति का हाथ नहीं है, ठीक है। वही क्या होता है, प्रभुत्व संपन्न। पढ़ो बच्चों, यह किसी बाह्य शक्ति से स्वतंत्र है, वह सर्वोच्च शक्ति है। देश के अंदर भी प्रभुत्व संपन्न युक्त राज्य के निर्माण सर्वोपरि होते हैं, क्योंकि यह माना जाता है कि उसके पीछे देश के सभी निवासियों की सहमति है, मतलब हमारे निर्णय लेने में हम स्वतंत्र होते हैं, ठीक है। दो पॉइंट हो गए। अगला, समाजवादी। समाजवादी मतलब क्या है, समाज के हर वर्ग को बराबर में लेकर चलना। ये वर्ड जो, जो समाजवादी, वो उन्नीस सौ सत्तर, सत्तर में जोड़ा गया, पहले नहीं था, ठीक है। इसका आशय है कि भारत अपने समस्त नागरिकों के बीच सभी प्रकार के सामाजिक और आर्थिक असमानताओं को दूर करने का प्रयास करेगा और सभी संसाधनों का उपयोग सार्वजनिक हित में किया जाएगा, ना कि किसी के निजी हित में। मतलब क्या थे, जब स्वतंत्रता हुई या एक दो साल, दस साल, बीस साल बाद भी क्या थे, सामाजिक अव्यवस्था थी, ठीक है, असंतुलन थी, जो हमें आज भी दिखती है। तो उसी के लिए क्या है, समाजवादी, मतलब सभी को समान अवसर देंगे, इसलिए क्या समाजवादी शब्द जोड़ा गया। तो समाजवादी शब्द का मतलब क्या है भाई, कि सभी प्रकार की सामाजिक आर्थिक असमानताओं को दूर करना, ठीक। अब आ जाओ समाज, समाज से के बाद क्या आता है, धर्म। धर्म निरपेक्ष, मतलब भारत का किसी भी प्रकार का कोई धर्म, एक धर्म नहीं होगा, भारत धर्मनिरपेक्ष है, मतलब वो हर धर्म को का इक्वली क्या करेगा, सम्मान करेगा और सभी धर्मों को समान अवसर देगा। वही क्या होती है धर्मनिरपेक्षता या पंथ निरपेक्षता। मतलब भारत सरकार ये नहीं बोलेगी कि हम हिंदुओं के लिए कानून बनाएंगे, मुसलमानों के लिए नहीं, या मुसलमानों को इतना हक है, उनको भारतीयों को इतना हक है, नहीं, वो किसी भी प्रकार से धर्म के मामले से दूर रहेगी, ठीक है। उसी को क्या कहते हैं हम लोग, धर्मनिरपेक्षता। भारत का राज्य किसी विशेष धर्म या पंथ के अनुसार नहीं चलेगा, ना ही उसका झुकाव किसी धर्म या पंथ के प्रति होगा, ना ही यह धर्म के आधार पर किसी से भेदभाव करेगा। यही क्या होती है, पंथ निरपेक्षता। अगला पॉइंट, लोकतंत्रात्मक मतलब क्या है भाई, यहाँ लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार होगी, ठीक। मतलब क्या है, हमारे राष्ट्र के संसद हो, राज्यसभा हो, विधायिका हो, क्या होती है, यहाँ लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार, लोग जाते हैं तो वही लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार बनती है, ठीक है। तो यही क्या है हमारे मुखिया लोकतंत्रात्मक। गणराज्य का मतलब क्या है, हमारे कोई राजा रानी नहीं बैठेगी, हमारे क्या राष्ट्रपति, और वो भी क्या होगा, लोगों के द्वारा चुन के पद्धति से जाएगा। हमारे राष्ट्रपति कैसे चुनते हैं, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के लोग चुनते हैं, और उनको कौन चुनता है, हम लोग। तो क्या हुआ, जो राष्ट्रपति है वो क्या है, अप्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा जाता है, लेकिन आखिर लोगों के द्वारा चुना गया ना। ऐसा नहीं कि भैया कि कोई एक साम्राज्य का है वही राजा का बेटा, राजा का बेटा, फिर राजा का बेटा, नहीं। क्या है, हमारे यहाँ लोकतंत्रात्मक है, गणराज्य है, मतलब लोगों के द्वारा चुना हुआ क्या है, मुखिया होता है, ठीक। वह राज्य जिसमें शासन प्रमुख जैसे राष्ट्रपति वंशानुगत ना होकर किसी चुनाव की प्रक्रिया से बनता है, वह गणराज्य कहलाता है, ठीक। आगे क्या है भाई, चलो ये प्रश्न समझा। तो ये क्या है, ये प्रश्न जब आएगा तो आपको हो सकता है पूरे मूल्य आदर्श बोलो या तो तीन चार को देके बोले कि इनके बारे में बताइए, तो आपको क्या है, इतनी चीजें आप कर लो, अपने शब्दों में लिख लो, तो क्या है आपके पूरे आंसर कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। भारत के संविधान में और 1935 के अधिनियम में क्या समानता है, अंतर है, ठीक है। तो भैया जो भारत का संविधान था जो जब बना हमारा 1950 में, तो क्या इसके बहुत सारे जो हमारे अनुच्छेद थे वो कहाँ से लिए गए थे, 1935 के अधिनियम से लिए गए थे। इसलिए क्या थे, बहुत सारे लिए, लेकिन क्या उस समय कुछ असमानताएं थी, मतलब कुछ ऐसी चीजें थी जो हमारे संविधान में कुछ नहीं थी। तो क्या क्या अंतर थे भाई, पढ़ो उसको। 1935 में मताधिकार भारत की एक प्रमुख बहुत, भारत में एक बहुत सीमित आबादी केवल 10% लोगों को ही था, ठीक है। जब 1935 का अधिनियम आया तो केवल 10% लोगों को उसने क्या किया था, मतदान देने का अधिकार मिला था। लेकिन जैसे हम स्वतंत्र हुए, संविधान बना, भारत के सभी वयस्क नागरिक, उस समय क्या था 21 वर्ष, अब क्या कर दिया 18 वर्ष, तो जो भी वयस्क नागरिक है वो क्या कर सकता था, वोट दे सकता था, ठीक। दूसरा, सीट केवल विशेष धर्म के लोगों के लिए आरक्षित थी, जहां केवल उस धर्म के लोग जैसे मुसलमान, सिख, ईसाई, मतलब क्या था, एक जगह को जैसे समझ लीजिए कोई भी एक ए नाम की जगह है, वहां क्या है मुसलमान है तो केवल मुसलमान लोग ही वोट देंगे, वहां के हिंदू वोट नहीं दे सकते, ईसाई वोट नहीं दे सकते। अलग अलग क्षेत्रों को क्या है धर्मों के आधार पर बांट दिया गया और कहा गया कि वहां के सिर्फ मुसलमान वोट देंगे, हिंदू वोट देंगे, अगर हिंदू का जगह है तो हिंदू वोट देंगे। बल्कि अभी क्या है, जो भी भारत का नागरिक है उस जगह पर रहता है वो वोट दे सकता है, ठीक।
धर्म के आधार पर कोई आरक्षण नहीं है। 1935 में भारत को पूरी स्वतंत्रता नहीं दी गई थी। ब्रिटिश सरकार द्वारा नियुक्त वायसराय और या गवर्नर के पास महत्वपूर्ण अधिकार होते थे और वो कोई भी नियम बना सकता था या नियम को हटा सकता था। लेकिन अब क्या है, सदनों में पारित विधेयक राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना कानून का स्वरूप धारण नहीं कर सकते। अब क्या है, कोई ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति नहीं बोलेगा मैं ये कानून बना रहा हूँ या आप ये कानून बनाया उसको हटा दिए। क्या है, संसद के द्वारा कानून पारित होता है और उसके बाद क्या है, उसको क्या करते हैं, राष्ट्रपति हस्ताक्षर करता है, तब वो कहीं जाके पारित होता है, ठीक है। तो अब क्या प्रोसेस ऐसा है, ठीक। वहां पे क्या पूर्ण स्वतंत्रता नहीं थी। 1935 मतलब क्या भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था, अभी वो क्या था, ब्रिटिश का क्या था, उपनिवेशवाद था। लेकिन जब संविधान सभा बना था क्या है, भारत संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राज्य बन चुका था, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, आपको आंसर लिखने होंगे, ठीक है। चलो आगे आ जाओ, भारतीय संसद के कार्यों और शक्तियों का वर्णन कीजिए, विवरण कीजिए, ठीक। विवरण करना है मतलब क्या है, आपको संसद के बारे में बताना है। संसद किससे बनती है भाई, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति। अगर पूछा जाए संसद क्या है तो आपको बताना होगा संसद राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनती है, जहां इनके कार्य व शक्तियां निम्न प्रकार की हैं, ठीक। उसके बाद आपको क्या करना है बच्चों, ये चीज नहीं, आपको एटलीस्ट इतना वहां पे क्या बना देना है, एक साइड में आपका पेपर ऐसा होगा ना, ऐसा आएगा, एक साइड में यहाँ पे इधर आंसर लिखोगे, एक साइड में यहाँ पे इतने गोले को बना देना है। संसद की कार्य शक्तियां, विविध विधायी शक्ति, वित्तीय शक्तियां, प्रशासनिक शक्तियां, निर्वाचन शक्तियां, विविध शक्तियां, ये बना दो। उसके बाद लिखना शुरू करो, ठीक है। अगर ये बना दोगे ना तो आपको एक मार्क्स तो इसी के मिल जाएंगे, फिर पांच मार्क्स पांच पॉइंट दे दो भाई, पांच से छह पॉइंट दे दो, उसके मिल जाए। थोड़ा सा अपने आंसर में ना अच्छा करने की कोशिश करो, मतलब डिफरेंट। लोग सब तो आंसर लिखेंगे ही, तो आप क्या करो, कुछ डायग्राम बनाओ। मतलब आप सामाजिक विज्ञान में डायग्राम तो नहीं बना सकते, लेकिन क्या चीज़ों को टेबल फॉर्म में या ऐसे ग्राफ फॉर्म में बना के सकते हैं, तो आप ऐसे कोशिश करो, ठीक है। तो देखो शक्तियां बोला जाए संसद की तो विधायी शक्तियां मतलब क्या होती है भाई, कानून बनाएगा, संविधान संशोधन करेगा, ठीक है। वित्तीय शक्तियां मतलब क्या है, बजट की स्वीकृति, बजट पे बहस सब यही होता है, ठीक है। प्रशासनिक शक्तियां मतलब क्या है भाई, कार्यपालिका पर नियंत्रण, सरकार की नीतियों तथा कार्यों पर विचार विमर्श, क्या कर सकते हैं, क्या करना है, प्रशासनिक सब चीजें क्या है संसद के अंदर होती हैं। निर्वाचन संबंधी शक्तियां मतलब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कहाँ होता है भाई, यही होता है। विविध शक्तियां मतलब क्या है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति, न्यायपालिका के न्यायाधीशों को हटाने के संबंध में, आपातकाल का अनुमोदन, अगर देश में ऐसी स्थिति आ गई कि आपातकाल की जरूरत है तो क्या करेगी, ये अनुमोदन देती। तो यही सब क्या है, संसद की कार्य व शक्तियां। तो इसी को क्या है, आपको क्या है दो से तीन लाइनों में लिखनी है। आपकी बुक में ऐसा दिया हुआ है पूरा टेबुलर फॉर्म में, आपको पढ़ के क्या है दो दो तीन तीन लाइन में इसको लिखना होगा, ठीक है बच्चों। जैसे विधायी शक्तियों में क्या है, कानून बनाना, संविधान संशोधन, इनके बारे में लिख दो। कार्यपालिका पर नियंत्रण, उसका उत्तरदायित्व सुनिश्चित करना, कैसे करती भाई, सरकार यानी मंत्रिमंडल संसद के प्रति उत्तरदायी होती है, ठीक है। मंत्रिमंडल क्या होते हैं, हमारे लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य होते हैं मंत्रिमंडल, ठीक है, और प्रायः सभी मंत्री संसद के सदस्य भी होते हैं। संसद सदस्य किसी भी मंत्री को उनके मंत्रालय से संबंधित सवाल कर सकते हैं और मंत्रियों का दायित्व है कि वह उसका उचित उत्तर दे। गलत उत्तर देने पर मंत्री को पद से हटाया जा सकता है, ठीक है। तो कार्यपालिका पर नियंत्रण कौन रखता है? संसद। तो क्वेश्चन आया अगर कि संसद किस प्रकार कार्यपालिका पर नियंत्रण करती है, कैसे करके? प्रश्न पूछकर, किसी भी मंत्री से उसके विधा आ, क्या बोलती है, मंत्रालय संबंधित प्रश्न पूछकर संसद क्या है, मंत्रिमंडल पर नियंत्रण रखती है, ठीक। आग, आप आगे और क्या बताओगे, वित्तीय कार्य, बहस पर मंच, निर्वाचन संबंधित कार्य, इन सब के बारे में क्या है आपको दो दो लाइन लिख देनी है, फिर आपका क्या है आंसर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। चलो आगे आ जाओ। भारत के राष्ट्रपति की शक्तियां व कार्यों को संक्षेप में लिखो, ठीक है। तो राष्ट्रपति क्या है, देश का सबसे मुखिया होता है और यही क्या है भारत भा, हमारे भारत का प्रथम व्यक्ति होता है, ठीक है। तो राष्ट्रपति के बारे में ऐसा बताओगे, ठीक है। फिर शक्तियां, आपको कुछ भी हो, चाहे ऐसा बताओ, इस टाइप से लिखे क्या है आपको ये बतानी होगी, ठीक है। ये बनाना ही, राष्ट्रपति आ जाए, प्रधानमंत्री, संसद, इस टाइप का आपको एक साइड में बनाना ही है, सीधा बता दी, कंपलसरी है, आप लोगों को, मेरे बच्चों को बनाना ही है। तो राष्ट्रपति की शक्तियां क्या हो गई भाई, कार्यपालिका शक्तियां, सैन्य शक्तियां मतलब क्या वो सभी से, सेनाओं का प्रमुख होता है, न्यायिक शक्तियां वो क्या है, न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है, वित्तीय शक्तियां क्या बोलते हैं, बजट को स्वीकृति देता है, विधायी शक्तियां, आपातकालीन शक्तियां, जब देश में आपातकाल हो तो क्या है वो आपातकाल की घोषणा करता है। तो ये सब क्या राष्ट्रपति की शक्तियां। इसके बारे में क्या आप 6 मार्क्स का है, ये 150 शब्दों में लिखना है, मतलब क्या 15 से 20 लाइन में लिखना है, तो सभी के बारे में क्या आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। बुक में आप अच्छे से पढ़ोगे और बुक से ही पढ़ोगे, इधर उधर से नहीं, ठीक है। जैसे भा-, भारत को अगर पूछा जाए कि भारत का जो प्रमुख राष्ट्रपति है वो नाम मात्र का मुखिया होता है, तो आपको इसका आंसर भी बताना पड़ेगा। तो पहले क्या बताओगे, राष्ट्रपति की शक्तियों और कार्यों के बारे में बताओगे, ठीक। तो क्या लिखोगे भाई, भारत के संविधान में औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति को दी गई हैं। औपचारिक रूप से राष्ट्रपति तीनों सेनाओं जल, थल, वायु का प्रधान नागरिक व प्रथम होता है और वह संवैधानिक अध्यक्ष भी होता है, ये बताया आपने। उसके बाद क्या बोलोगे भाई, सभी महत्वपूर्ण नियुक्तियां उसी के द्वारा की जाती है। राष्ट्रपति संसद के अधिवेशनों को बुलाता है। अंतर्राष्ट्रीय संधियां, समझौते, युद्ध, आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। पहले इतना बताया, उसके बाद बोलोगे कुछ महत्वपूर्ण कार्य राष्ट्रपति अपने स्वयं विवेक से करता है। मतलब इन कार्यों के लिए क्या है, उसको संसद या बोला जाए तो मंत्रिमंडल की क्या लेनी पड़ती है, सलाह, ठीक है। लेकिन कुछ व्यक्ति, कुछ चीजें होती है वो स्वविवेक से कार्य करता है, उसको किसी से पूछना नहीं पड़ता, ठीक है। तो क्या है भाई, उदाहरण के लोकसभा में अगर कोई बहुमत नहीं है तो किसी भी व्यक्ति, सरकार किसी को भी बुला सकता है कि आप आओ और अपना बहुमत साबित करके क्या करो, अपनी सरकार बनाओ, ठीक। किसी विधेयक को जिसे संसद ने पारित कर दिया हो उसे राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए संसद को लौटा सकता है कि भाई मुझे लगता है कि इस पर अभी कानून नहीं बनना चाहिए, आपके कानून में कुछ कुछ सुधार होना चाहिए, तो क्या करेगी, राष्ट्रपति उसको वापस भेज सकता है। तो इसके लिए उसको मंत्रिमंडल से पूछना नहीं पड़ेगा, इसलिए क्या ये स्वविवेक पर है, ठीक है। इस कारण क्या है, वो नाम मात्र का मुखिया नहीं होता, वो भी क्या है अपने स्वविवेक से कार्य करता है। तो अगर ये वाला प्रश्न आता है तो आपको इस तरीके से लिखनी होगी, ठीक है। अब आ जाओ राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्तियां क्या है भाई, महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्ति करता है, जैसे प्रधानमंत्री की होगी या मंत्रिमंडल की नियुक्ति होगी, राज्यपाल, न्यायवादी, प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रियों की नियुक्ति करता है। सैन्य शक्तियां तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है। युद्ध हो गया, शांति की घोषणा करता है कि भैया भारत ने चीन से साथ युद्ध कर दिया या अब युद्ध विराम कर रहा है, तो ये सब की घोषणा कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। न्यायिक शक्तियां, क्षमादान की शक्ति है, सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने की शक्ति होती है उसके पास। विधायी शक्तियां, दोनों सदनों में अधिवेशनों की बैठक बुलाता है, संसद की योग्यता का निर्धारण चुनाव आयोग के परामर्श से करता है, अध्यादेश जारी करने व कानून की स्वीकृति देने के लिए, ये सब क्या है, विधायी शक्तियां है उसकी। वित्तीय शक्तियां, वित्त विधेयक के अनुदान को पूर्व स्वीकृति देता है, भारत की आकस्मिक निधि पर नियंत्रण, वित्त आयोग की नियुक्ति। आकस्मिक निधि मतलब क्या होता है, जैसे कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई, जैसे कोविड आया था तो उस टाइम हम संसद बुला के क्या कर सकते थे, पारित नहीं करवा सकते थे, उस टाइम पैसे की बहुत जरूरत है ताकि हॉस्पिटल को दे दिया जा सके, एम्बुलेंस की व्यवस्था कर जा सके, दवाई मंगा सके, तो ये क्या है, इसी आकस्मिक निधि से निकालते हैं। तो आकस्मिक निधि क्या होती है, जब अवांछनीय घटनाएं होती हैं तो क्या है, उस निधि से पैसा निकाल सकते हैं, तो वो उसकी, उसको किसके हाथ में होता है, राष्ट्रपति के हाथों में, ठीक। आपातकालीन शक्तियाँ, किसी प्रकार का युद्ध हो गया, आपातकाल आ गया जैसे कोविड के टाइम, तो उसकी घोषणा कौन करेगा, राष्ट्रपति, और उसका नियम भी कौन बनाएगा, संसद बनाएगी, मंत्रिमंडल बनाएगी, लेकिन उसको स्वीकृति कौन देता है, राष्ट्रपति देता है, ठीक। इतनी समझे। अब अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद के संबंधों को बतलाते हुए प्रधानमंत्री के कार्य, मतलब क्या है यहाँ पे, प्रधानमंत्री के कार्य। प्रधानमंत्री के कार्य क्या है कि वो सभी मंत्रिमंडल का मुखिया होता है और उनके बीच समन्वय का कार्य, तो यही क्या है, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के मध्य संबंध होता है, ठीक है। तो इसको पढ़ो, अधिकार व कार्य। तो पहला क्या है, मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है। आपने देखा होगा ना, प्रधानमंत्री जब बैठते हैं हमारे नरेंद्र मोदी जी, तो बीच में बैठते हैं, फिर बाकी मंत्रिमंडल ऐसे बैठते हैं। तो वही क्या है, जितने भी मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल हैं उनकी जब भी कोई बैठक होती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है, प्रधानमंत्री, ठीक। प्रधानमंत्री योजना और नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष होता है। विभिन्न विभागों और मंत्रियों की नीतियों का समन्वय तथा उनका मार्गदर्शक होता है। जैसे वित्त विधायक, वित्त वित्त मंत्रालय हो गया, रेल मंत्रालय हो गया, रक्षा मंत्रालय, तो क्या वो सभी मंत्रालयों के बीच समन्वय का कार्य करता है, ठीक।
मंत्रिपरिषद के अन्य मंत्रियों का चयन करता है। भाई वो ये बताता है कि मंत्रिपरिषद में कौन से मंत्री को कौन सा विभाग देना चाहिए, वो राष्ट्रपति को सलाह देता है। विभिन्न मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा करना, उनके कार्य का तय करना, ये सब काम किसका होता है? प्रधानमंत्री का। तो आपको फिर से ये डायग्राम बनाना है और इनके बारे में क्या है आपको दो दो लाइन में आंसर लिखने हैं, ठीक। चलो नेक्स्ट प्रश्न में आ जाओ। क्या है भाई, कानून बनाने की प्रक्रिया में संसद कार्यपालिका पर किस प्रकार निर्भर करती है? इस बात का बात पर प्रभाव कानून पर सकारात्मक होगा या नकारात्मक? मतलब संसद है, कानून कौन बनाता है? संसद ही बनाएगी, तो कैसे उनके बीच कार्य होता है, ठीक है। तो कानून बनाने की प्रक्रिया में संसद कार्यपालिका पर कई प्रकार से नियंत्रित करती है। प्रमुख तरीके क्या है भाई? प्रश्न पूछती है, मम्मी पापा पूछते हैं ना कहाँ गए रहे, कैसे करा था, है ना। विधेयक पर चर्चा, आप बोलोगे कि मेरे को स्कूल से टूर्नामेंट में बाहर जाना है तो वो बैठेगी, चलो बैठो आओ तो चर्चा करने दो, ठीक है। अविश्वास प्रस्ताव पर रखकर संसद के सदस्यों को अविश्वास प्रस्ताव मतलब भाई बहन आके पापा मत जान दे इसे इसे कहा से, वही वाला अविश्वास प्रस्ताव। आपके छुटर मुटर भाई बहन होते हैं ना, वो आके आपको छेड़खानी करते ना, ये वही हो गया, ठीक। काम रोको प्रस्ताव, ये भाई बहनों का ही काम होता है। आप कुछ भी काम करने जाओ, है ना, वो आप सोच रहे पापा मैं यही एक घर में काम करूँ, मैं दो दिन बाद बाहर जाता हूँ, काम रोको प्रस्ताव, वो आके आपके एक ठंड दे देंगे, ठीक। बिल पर मतदान, पापा पैसा दे रहे हैं, मतदान करते हैं भैया घर में कि भाई देना है कि नहीं देना, सौ रुपया देना है, दो सौ रुपया, एक हज़ार चाहिए, दो हज़ार, उस पर मतदान होगा। पापा मम्मी से पूछे दे दो का, देवो कि नहीं देवो, वही पूरी प्रक्रिया घर की प्रक्रिया भाई, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, ठीक है। तो क्या क्या होता है, प्रश्न पूछेंगे आपसे, प्रश्न पूछेंगे भैया कैसे कार्य हुआ, क्या क्या किया, तो यही कार्यपालिका क्या करती है, मंत्रिमंडल सॉरी संसद क्या करती है, कार्यपालिका से क्वेश्चन करती है। कार्यपालिका कौन है, मंत्रिपरिषद, वही क्या है, नियम बनाती है, संसद मिलकर बनाते हैं, लेकिन मुख्य कौन है, मंत्रिपरिषद। तो क्या करेगी, जो संसद के सभी लोग हैं, घर के पूरा दादा दादी मम्मी पापा भाई बहनी चाचा चाची काका फूफू सब आपसे क्या करते हैं, प्रश्न पूछते हैं। संसद सदस्य किसी भी बिल के संबंध में प्रश्न पूछ सकते हैं जिसका जवाब संबंधित मंत्री को देना पड़ता है। आप जा रहे हो बाहर, आप कौन से विभाग के मुखिया हो भैया, खेल विभाग के, आप खेल कूद करा रहे हो, तो आपको क्या पूरा खेल संबंधित प्रश्नों का उत्तर देना होगा। विधेयक पर चर्चा, आपने भाई कानून बनाया है कि कितने से दो से चार मुझे खेलने को जाना है, मेरे को घर में परमिशन चाहिए, या स्कूल में कुछ कार्यक्रम हो रहा है, तो आपने बताया भैया कि खेल विभाग के आप मुखिया हो स्कूल के, ठीक है, तो आपने बोला भैया खेल के लिए ये ये चाहिए, तो उस पर क्या होगा, आपने नियम बनाया तो उस पर क्या होगी, चर्चा होगी। कोई भी बिल जब तक कानून बनाने हैं हेतु संसद में रखा जाता है तो उसे संसद में इस पर विस्तार से चर्चा होगी। स्कूल में क्या आपने नियम बना के दे दिया तो उस पर क्या पूरे स्कूल के साथ चर्चा होगी, ठीक है। अविश्वास प्रस्ताव, हो सकता है कुछ लोग आपको पसंद ना करे, है ना, या तो क्या करेंगे उन लोग, क्या करेंगे, अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे कि भैया इसको हटाओ हम लोग आएंगे, तो सेम वही क्या होगा, संसद के सदस्य संसद में अविश्वास प्रस्ताव रखकर संसद में मतदान की मांग कर सकते हैं, ठीक।
काम रोको प्रस्ताव, आप अच्छा खासा काम कर रहे हो स्कूल में, है ना, लेकिन फिर कुछ लोगों को लगता है दुश्मनी में कि भैया इसको काम करने देना, कि भैया इसको हटाओ, तो उन लोग क्या लाएंगे, काम रोको प्रस्ताव लाएंगे। किसी तात्कालिक विषय पर चर्चा करने हेतु संसद सदस्य काम रोको प्रस्ताव ला सकते हैं, ठीक। बिल पर मतदान, कोई भी बिल संसद में तब तक पारित नहीं होता जब तक उस पर बिल के पक्ष में मतदान नहीं किया जाता। अगर आप खेल विभाग के मुखिया हो, आपने खेल से संबंध में कुछ नियम बनाए हैं, तो क्या है उसको सभी जो स्कूल के आपके हेड होंगे, टीचर्स होंगे, जो अलग-अलग विभागों के लोग बने होंगे, उसे क्या है आपको क्या पड़ेगा, उस बिल को पास करना पड़ेगा। तो ये क्या है, पूरी प्रक्रिया है, ठीक। अब इस प्रक्रिया को भूलोगे क्या, प्रश्न पूछेंगे, चर्चा होगी, आप काम नहीं करें तो कोई अविश्वास प्रस्ताव ला देगा। आप काम रोको मतलब क्या है, आप खेल के लिए काम कर रहे हो, लेकिन पता चला अचानक से बारिश हो गई तो घर आपके स्कूल का क्या है, रोड खराब हो गया है या स्कूल में साइकिल रखने के लिए कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो तुरंत कहेंगे खेल पर भी बात नहीं होगी, अभी पहले उसके बात करते हैं, काम रोको प्रस्ताव हो गया। बिल पर मतदान, आपने कुछ नियम बनाया है कि भैया इतना पैसा चाहिए स्कूल से, टीचर को बोलना है, तो क्या उस पर मतदान होगा कि सही में इनको पैसे देने हैं नहीं देने हैं, नए हेड बॉल लाना है कि नहीं लाना है, नए क्या क्रिकेट बनाना है, क्रिकेट के लिए बनाना है कि नहीं बनाना है, तो ये सब चीज़ें क्या है मतदान। इसी प्रकार क्या है, जो कार्यपालिका पर कौन नियंत्रण रखती है, मन पूरा संसद। तो पूरे आप क्या है कार्यपालिका, खेल विभाग होगा, वित्त विभाग होगा, सांस्कृतिक विभाग होगा स्कूल में, तो आप पर नियंत्रण कौन रखेगा एट लास्ट, पूरे स्कूल के लोग। तो उसी प्रकार संसद क्या है, कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है। समझ आया? आगे आ जाओ, मतदान प्रक्रिया के छह बिंदु लिखकर संक्षिप्त में व्याख्या कीजिए या चुनाव आयोग के छह कार्यों को लिखिए। मतदान क्या क्या आप मतदान करने जाएंगे तो कैसे कैसे मतदान करते हैं या चुनाव आयोग मतदान किस प्रकार से कराता है, ठीक है। तो आपके क्वेश्चन यही अलग हो सकता है, कई जगह अलग आंसर दिया हो, लेकिन आपके जो बुक में छह प्रक्रिया दिए हैं तो इन दोनों आंसर्स में क्या है आपको वही छह प्रक्रिया को लिखना पड़ेगा, ठीक है। पहला क्या है भैया, देख लो, मतदाता सूची तैयार करेगी, ठीक है, आपको मतदाता सूची में नाम आएगा तभी आप मतदान देने जाओगे। निर्वाचन प्रक्रिया होगी, ठीक। नोटा बटन, जिसमें क्या है अगर आपको उनमें से कोई भी नहीं है तो आप नोटा बटन दबा दोगे। गुप्त मतदान होगा, मतलब क्या है आप किसको वोट दे रहे हो ये बताया नहीं जाता है। अप्रत्यक्ष मतदान मतलब क्या है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति इनका क्या है अप्रत्यक्ष मतदान होता है। राइट टू रिकॉल, हमारे पंचायती राज व्यवस्था में क्या है राइट टू रिकॉल, मतलब क्या है अगर हमें आपका हमारा सरपंच है या आ, शहर में क्या है पार्षद है उसको वो पसंद नहीं आ रहा तो हम उसे क्या है गुप्त मतदान द्वारा वापस बुला सकते हैं। अगर हम उनको वही है, अगर हम उनको वोट देकर सरपंच बना भी सकते हैं तो उनको राइट टू रिकॉल मतलब फिर से मतदान करके वापस बुला भी सकते हैं, ठीक है। तो इन छह प्रक्रियाओं के बारे में क्या है आपको वहां से बुक से पढ़ना है, ठीक। आगे आ जाओ, मतदान व्यवहार से क्या संबंध है या मतदाता किसे कहते हैं, मतदाता किसे कहते हैं भैया, राष्ट्र का प्रत्येक वह व्यक्ति जो वयस्क है वह या 18 वर्ष से अधिक है वो क्या होगा, मतदाता होगा, और वो जिसकी नाम मतदाता सूची में है वही क्या है मतदाता। भाई आप 18 वर्ष के हो गए हो लेकिन आपका मतदाता सूची में नाम ही नहीं है तो क्या आप मतदाता, मतदान, मतदाता हो क्या? नहीं। वयस्क हो, 18 वर्ष से अधिक हो और क्या है मतदाता सूची में उस क्षेत्र में उसका नाम आता है, वही क्या होता है मतदाता, ठीक है। तो भाई पढ़ो, 18 वर्ष की आयु पूर्ण करने वाला भारतीय नागरिक जिसे मतदान का अधिकार प्राप्त है, जो संसद और विधानमंडल के चुनाव में मतदान कर सकता है, उसी को क्या कहते हैं? मतदाता। अब मतदाता के, मतदाता को प्रभावित क्या क्या करते हैं भाई कारक? जातिवाद, जातिवाद की चीजें ले आओ, धार्मिक मतभेद, भाषावाद, क्षेत्रीयता की भावना कि भैया कोई छत्तीसगढ़िया तो हम छत्तीसगढ़िया ला वोट देबो, कोई बोलता है मोर जाति के तिहिस ला वोट दूँ, कोई कहते हिंदू है तिहिस ला वोट दूँ, कोई कहते अच्छा हमार भाषा वाले हरे भाई दूसरा भाषा का बोलते हम नहीं देवन ओला, ठीक है। उम्मीदवारों के प्रति लोभान प्रलोभन कि भाई मैं अगर बन गया हूँ, अगर मैं यहाँ बनूँ विधायक तो ये देर के रोड बना दूँ, सब ला पैसा बंटवा देते रातों रात, तो ये क्या लालच देना होता है, ठीक है। सरकारी कामकाज परिवर्तन की भावना, सरकारी कामकाज मतलब भाई कि ते पिछले पाँच साल रहे ते हमन ये देखथन भैया कि ते सही में कार्य करेस कि नहीं करेस, गांव में स्कूल व्यवस्था बनाएस कि नहीं बनाएस, लोग बाग में काम करेस कि नहीं करेस, रोड बनाएस कि नहीं बनाएस, सही से काम करेस कि नहीं करेस, व्यवस्था का करी करे हस, ये सब ला देखते। तो वही का है हमन सरकार के कार्य देखथन। परिवर्तन की भावना मतलब अगर ते पाँच साल में बने कार्य नहीं करे तो भाई ते दूसरा तो लाभे ना, तो वही क्या है परिवर्तन की भावना। यही एक, एक एकरो स्थिति का है कई जन मतलब कहते हम जैसे भाजपा से आपका करे कांग्रेस, तो यही के परिवर्तन की भावना कि भैया पंद्रह साल हो गए भाजपा वाले मन ढंग से काम नहीं करते, कई जन मन सोच के क्या करे कांग्रेस ला वोट दिस, ठीक है। संचार साधन मतलब क्या है, लोगों को सूचनाएं कैसे प्राप्त हो रही है कि सरकार के क्या कार्य हैं, क्या है, सरकार ने अच्छा काम किया नहीं किया, तो इन सब के द्वारा क्या है मैं अगर मतदान करूंगी तो ये सब चीज़ें सोच के क्या करूंगी, मतदान देने जाऊंगी, ठीक है। यही सब चीज़ें क्या है मतदाता के व्यवहार को प्रभावित करती है, ठीक। आगे आ जाओ, कौन कौन सी मतदाता मतदाता पर प्रभाव डालती है, वही चीज़ें हमने जो पिछले कहा उसी को फिर से आपको पढ़ना है, ठीक है। मतदाताओं के सामने एक और देश के व्यापक हित और नीतिगत बातों पर राय आदि महत्वपूर्ण रखते हैं, लेकिन साथ साथ अक्सर संकुचित हित होते हैं, जैसे जाति, धर्म, क्षेत्रीयता, भाषावाद, ठीक है, वो इनके बारे में सोचते हैं। मतदाताओं को लगे कि देश के कुछ व्यापक हित खतरे में हैं या फिर नीतियों में कुछ मूलभूत परिवर्तन की आवश्यकता है, तब क्या करती वो, अगर लगता है भाई कि भाई धर्मवाद, अभी देश में ऐसा कोई व्यक्ति चाहिए जो पूरे देश के विकास को देख सके, शिक्षा पर बात कर सके, हमारे भविष्य को देख के बात कर सके, तो हम नहीं देखेंगे कौन सा जाति का क्या है, तब हम देखेंगे भैया वो व्यक्ति सही है कि नहीं। तो तब क्या है, लोग ये धर्म हो गया, क्षेत्रीयता, जातिवाद, ये सबको भूल के क्या है देश के हित को देख के क्या है वोट देते हैं, ठीक। वर्तमान में टीवी, सामाजिक मीडिया, पत्रिक-, पत्रिकाओं के माध्यम से हम देखते हैं भाई कि उसने क्या काम किया, उसका व्यवहार कैसा है, वो सही में जो बोल रहा है वो कार्य कर रहा है कि नहीं कर रहा है, बाहर जाता है तो लोगों से कैसे बात करता है, या क्या कौन से कार्यों के लिए हमारे एफर्ट करता है। तो ये सब चीज़ें हम देखकर क्या है हम डिसाइड करते हैं कि हमें वोट देना है या नहीं देना है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, महिला और पुरुष मतदाताओं की संख्या में मतदान प्रतिशत किसका और क्यों कम होता है? तो किसका कम होता है भाई? ऑब्वियस सी बात है महिलाओं का। यह प्रश्न आएगा, महिला मतदाताओं के मतदान प्रतिशत कम होने के कारण लिखिए। तो क्या कारण है भाई? आपको क्या है इसको अच्छे से लिखना है, मैंने सिर्फ पॉइंट्स बता रहे हैं इसको, फिर आपको क्या है वही दो दो तीन तीन लाइनों में अपने समझ से लिखना है, ठीक है।
भारत की महिलाओं की शिक्षा दर पुरुषों की अपेक्षा कम है, इसलिए महिला मतदाता कम है। तो आप क्या बताएंगे भाई, सदियों से क्या है, महिला साक्षरता दर कम है और महिलाएं कम पढ़ी लिखी होने की वजह से मतदान भी कम करती हैं। भारतीय महिलाओं में मतदान के प्रति जन जागरूकता का अभाव, वो ये सोचती नहीं कि मतदान कितना आवश्यकता है, क्योंकि उनको क्या घर के कामकाज में ही बिजी रहती हैं। महिलाओं के कार्यों का बोझ अधिक होने के कारण मतदान करने में असमर्थ होती हैं। परिवारवाद के कारण, मतलब क्या है, महिलाओं को उतना इंपॉर्टेंस दिया ही नहीं जाता कि भैया तुमको भी वोट देना है। पुरुष बोलते ते का जावे छोड़ना, मैं जात हूँ ना, काफ़ी है, फिर का घर ले निकालबे तो तुम खाना रांध यार करके। तो वही क्या है, परिवारवाद के कारण क्या है, वो पूरे घर के लिए खाना बनाते बनाते ही क्या है, वो ये भी नहीं सोच पाती कि अगर कोई अच्छा व्यक्ति आएगा तो उनके लिए भी तो काम करेगा, ठीक है। रूढ़िवादी सोच, पुरुष प्रधान सामाजिक व्यवस्था, तो ये सब कारण क्या है जिसकी वजह से क्या है महिलाओं के प्रतिशतता, चाहे वो प्रतिनिधित्व में हो या मतदान में, दोनों में क्या है कम ही दिखता है, ठीक है। तो आपको इन सब आंसर्स को क्या है लिखना होगा, ठीक है। आगे आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन में, लोकतंत्र में संगठन बनाने का अधिकार क्यों जरूरी है? संगठन क्या है भाई, लोगों का समूह, ठीक है। लोकतंत्र में संगठन या समूह बनाने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, यह लोकतंत्र की एक बुनियादी आवश्यकता है। संगठन बनाओगे तभी तो अपने बातों को क्या है लोगों तक पहुंचा पाओगे। आप लोगों को स्कूल में कुछ प्रॉब्लम है तो क्या करोगे, संगठन बनाओगे, नाइन्थ Class -10th क्लास ग्यारहवीं वाले, ठीक है। या आपको लग रहा है कि भाई मेरे यहाँ संस्कृत का टीचर अच्छा नहीं है, तो आप लोग क्या करोगे, चार पांच लोग मिलोगे, अपने क्लास से सब बात करोगे, फिर उस क्लास के मांग को क्या करोगे, अपने प्रधान अध्यापक के पास जाओगे, है ना, गुरुजी के पास जाओगे। तो वही है, संगठन बनाना क्या है, अपनी मांगों तक को सरकार तक पहुंचाना, ठीक। संगठन बनाकर लोग अपने हित में काम करने हेतु सरकार पर दबाव डाल सकते हैं। संगठन के माध्यम से अपने हित में सामूहिक कार्य करना आसान हो जाता है। यदि संगठन नहीं हो तो हर नागरिक अकेला, कमजोर और असहाय हो जाएगा। अतः संगठन के माध्यम से लोग अपनी सुरक्षा के साथ साथ अपने अधिकारों को भी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अतः लोकतंत्र में संगठन बनाने के अधिकार जरूरी है, ठीक। ये हो सकता है एक ही क्वेश्चन के अंदर दो क्वेश्चन आ जाए, तो आपको क्या है इतने आंसर लिखने होंगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। अब इससे क्या होगा संगठन बनाने से, तो क्या क्या होगा भाई, सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए जरूरी है, हितों की रक्षा और मांग के लिए जरूरी है, शासन से वार्ता करने के लिए जरूरी है। सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए मतलब क्या है, हमें समाज में रहते हैं, है ना, रायपुर शहर में रह रहे हैं, दुर्ग शहर में, कहीं भी, तो सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए संगठन की जरूरत है कि भाई कि क्या लोगों के लिए पानी की आवश्यकता है, स्वास्थ्य सुविधाएं चाहिए, हमारे यहाँ शिक्षा की आवश्यकता है, तो क्या है सामाजिक कोई नेतृत्व होगा वही तो जाके बताएगा, ठीक। हितों की रक्षा मांग के लिए कि भाई लगता है कि इस समाज वाले, इस जाति वाले को ये ये ज़रूरत है, तो उनके हितों के लिए क्या, उनके यहाँ कोई एक मुखिया आएगा जो सरकार से बात करेगा। <coughs> शासन से वार्ता, ठीक है। आपके गांव में रोड की आवश्यकता है, ठीक है, तो पूरे गांव के लोग आप जाओगे क्या, नहीं, क्या करोगे, गांव से दो तीन मुखिया बनाओगे, वो क्या जाएगी फिर संगठन बना के क्या करेगी, सरकार के पास जाएगी, ठीक।
नीतियों को लोगों तक पहुंचाने के लिए, भाई ठीक है, आपको आवश्यकता थी, आप लोगों ने संगठन बनाया, क्या किए, सरकार के पास गए। अब सरकार ने कुछ नीतियां बनाई हैं तो उसको लोगों तक जा जाके पहुंचाने के लिए भी क्या है, हमें एक संगठन की जरूरत होती है, है ना। तो उसके लिए भी क्या है, संगठन बनते हैं विकास कार्यों के लिए, ठीक है। कभी कभी तो देखते हो ना, कभी कभी क्या अलग अलग एनजीओ काम करती है, वो भी एक प्रकार की सक, स, क्या है, संगठन है कि वो लोगों को क्या है, सरकार ही सब काम करेगी क्या नहीं, इसलिए क्या कई एनजीओ होती है जो अलग अलग क्षेत्रों में जाकर शिक्षा के लिए हो जाती है, स्वास्थ्य के लिए, महिलाओं के लिए, <coughs> पर्यावरण के लिए क्या संगठन बना के कार्य करती है, ठीक। प्रशासनिक पहुंच बनाए रखने के लिए कितना ओदे कर भावेगा वही जाके बात करही, है ना, या ओदे कर जाबे ते हाँ वही मन बैठ के जाके बात करते हैं, तो वो भी क्या एक प्रकार का संगठन है। जैसे मजदूरों का एक संगठन होगा, ठीक है, एक क्या है सीए लोग होते हैं, डॉक्टर लोगों का संगठन होता है, ताकि क्या है वो अपनी मांगे क्या है वो क्या कर सके, सरकार तक रख सके, या जो अपने जो डॉक्टर एसोसिएशन के हेड है उन तक रख सके। इसलिए क्या अलग अलग प्रकार से अलग अलग कार्यों के लिए क्या है संगठन बनते हैं, ठीक है। तो बच्चों इस आंसर को क्या है आपको इस तरीके से लिखने होंगे, ठीक। ये हमारा क्या है 6 मार्क्स के क्वेश्चन खत्म होते हैं, ठीक। इस तरीके से क्या है हमने छः छः मतलब 12 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ से तैयारी करी, ठीक है। 2 मार्क्स का इससे पहले कर चुके हैं, अब क्या है ये 6 मार्क्स, तो आपके क्या है 2 मार्क्स 10 12 22 मार्क्स और उसके बाद 15 मार्क्स और 37 मार्क्स की तैयारी यहाँ से हो गई, ठीक। 15 मार्क्स में इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि एमसीक्यूज वो तो घूमते घूमते कर लोगे, ठीक। 2 मार्क्स का 10 क्वेश्चन, 2 मार्क्स से 5 क्वेश्चन, 10 प्रश्न हो गए, 10 नंबर हो गए। 6 मार्क्स के 2 क्वेश्चन 12 नंबर, तो कितना हुआ 10 और 12 22, 22 और 15 37, 37 मार्क्स का क्वेश्चन का पूरा तैयारी अब हो गया। अब बचा 3 4 5, वो क्या है हम फिर कल करते हैं, ठीक है। तो अभी आज मैं इतना करके रखो, कल मैं 3 4 5 करेंगे, फिर क्या पूरा देखना आपका पूरा चैप्टर जो है पूरा सामाजिक विज्ञान खत्म होगा। मार्च मिशन का फतेह हासिल करके आएंगे, राजा अध्याय तक जाएंगे, राजा मार्क्स 6 मार्क्स हो उसको तक पूरा अच्छे से पहुंचेंगे, ठीक है। तो हमने क्या सिपाही को चालू कर लिया राजा, अब जो छुट्टू मुट्टू मंत्री अध्याय है उसको भी करते हैं, ठीक है। तो चलो बच्चों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपनी तैयारी अच्छे से करते रहो, बेस्ट ऑफ लक।